हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से मेरी एक और नई वीडियो में। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत बहुत टेस्टी और राजस्थान की फ़ेमस डिश कढ़ी, जिसे बनाना बेहद आसान है और कोई भी इसे आसानी से बना सकता है। घर के सिंपल आसान सामानों से हम इसे बना करके तैयार करेंगे। घर पे जो भी सामान अवेलेबल है, हम कोई भी सामान मार्केट से नहीं लाने पड़ेंगे। घर के सामानों से हम इस कढ़ी को बना करके तैयार करेंगे। बहुत ही टेस्टी कढ़ी लगती है। आप इसे रोटी, पराठा, पूरी किसी के भी साथ सर्व करेंगे ना, सभी के साथ बहुत ही बढ़िया लगेगी। बहुत ही अच्छी कढ़ी बनती है और सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है सभी की। आप इसे चावल के भी साथ सर्व करेंगे तो बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो चलो मिलकर बनाते हैं आज की बहुत ही ज़बरदस्ती राजस्थान की फ़ेमस मूंगफली की कढ़ी। इसके लिए हम सबसे पहले एक मिक्सी का जार ले लेंगे और 100 ग्राम मूंगफली के दाने ले लेंगे। और ये कच्चे वाले मूंगफली के दाने हैं, आप चाहो तो इनको थोड़ा सा गैस पे भून कर भी आप इनको काम में ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने कच्चे वाले दाने लिए हैं। अच्छे से हम इनको बढ़िया से साफ़ कर लेंगे, जो भी कचरा वगैरह हो उसको निकाल देंगे। दो हरी मिर्च ले लेंगे, टुकड़ों में उनको कट कर लेंगे। और यहाँ पर हम चार छोटे चम्मच इसमें दही डाल देंगे जार में और ढक्कन बंद करके बढ़िया से इन सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सारी चीज़ों को बढ़िया से ग्राइंड कर लिया है। मूंगफली, दही और हरी मिर्च को अच्छे से हम को इसको पीस करके तैयार करना है और आप देख सकते हैं इस तरीके से इसका पेस्ट बन करके तैयार हो जा, हो जाएगा। अब गैस पे एक कढ़ाई रख देंगे, गैस को ऑन कर लेंगे। इसमें एक बड़ा चम्मच हम डाल देंगे तेल। तो यहाँ पर मैंने सरसों का तेल डाला है कढ़ी बनाने के लिए। इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे राई। आप चाहो तो यहाँ पर हींग भी डाल सकते हैं, मैंने हींग बाद में डाली है। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है हींग से और डाइजेशन सिस्टम के लिए हींग बहुत ही बढ़िया रहती है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से कुछ खड़े मसाले, जिसमें मैंने एक दालचीनी का टुकड़ा डाला है, दो साबुत लाल मिर्च, दो लौंग और दो काली मिर्च। एक छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे मेथी दाना। अच्छे से सारी चीज़ों को बढ़िया से पकने देंगे, जब तक सारी चीज़ें अच्छे से चटकने नहीं लग जाती तब तक हम इसमें कुछ भी चीज़ें नहीं डालेंगे। जब अच्छे से सारी चीज़ें चटकने लग जाती है तब हम इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को बढ़िया से बारीक कट करके और अच्छे से डाल देंगे और बढ़िया से इसको अच्छे से पकाएँगे सारी चीज़ों के साथ। जितने अच्छे मसाले पकेंगे हमारे उतना ही बढ़िया हमारी कढ़ी का टेस्ट आएगा, बहुत ही बढ़िया हमारी कढ़ी बन करके तैयार होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे एक हमने छोटा अदरक का टुकड़ा लिया था, उसको कद्दूकस कर लिया है। पाँच छः लहसुन की कली को छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अच्छे से इनको मिला लेंगे और बढ़िया से इन सारी चीज़ों को अच्छे से मसालों के साथ बढ़िया से पकाएँगे। सारी चीज़ों का कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा और बढ़िया सी खुशबू आने लगेगी मसालों में से। लगातार हमें इसको बढ़िया से पकाते रहना है। तो आप देखेंगे थोड़ी देर में ही सारे हमारे जो मसाले हैं अच्छे से पक जाते हैं। अभी मैंने इसमें मसाले नहीं डाले हैं, ऊपर से जो लाल मिर्च धनिया वगैरह होता है वो नहीं डाले हैं। पहले हम इसमें डालेंगे जो पेस्ट हमने बना के रखा है मूंगफली का, पहले उसको डाल देते हैं। बढ़िया सी सारी चीज़ों के साथ इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि ये कच्ची हैं तो हल्की सी पकनी चाहिए। तो मैंने इनको पहले डाल दिया है, आप चाहो तो पहले इसमें मसाले भी डाल सकते हैं। तो मसाले मैं बाद में डालूँगी, पहले मैं इसको पेस्ट को अच्छे से पका लूँगी सारी चीज़ों के साथ। बढ़िया से हम इसको अच्छे से पकाएंगे, बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहेगा। बहुत ही बढ़िया टेस्टी कढ़ी बन करके तैयार होगी, बहुत ही बढ़िया लगती है ये कढ़ी सभी के साथ खाने में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मूंगफली का पेस्ट है हमारा अच्छे से पक चुका है, तेल अच्छे से इसमें से निकलने लग चुका है। अब हमने इसमें डाल दिए हैं मसाले। तो मसालों में कुछ नहीं, बस घर के नॉर्मल जो मसाले होते हैं जिन्हें हम डेली यूज में काम में लेते हैं, नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, सारी चीज़ें हमने आधा आधा छोटा चम्मच ही अभी डाली है। और अच्छे से सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करेंगे। जार में मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है और पानी डाल करके बढ़िया से सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे और हम इनको तीन से चार मिनट तक अच्छे से लगातार और पकाएंगे, जब तक कि इस जो पेस्ट है इसमें से एक बढ़िया सा खुशबू नहीं आने लग जाती और अच्छे से तेल नहीं छोड़ने लग जाती सारी चीज़ें, तब तक हम इसको लगातार अच्छे से पकाएंगे, बढ़िया से इसको पकने देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से उबलने लग गई हैं। अब यहाँ पर हम एक लीटर छाछ ले लेंगे। अच्छे से हम यदि आप दही की छाछ बना रहे हैं तो आप दही को अच्छे से फेंट के भी छाछ बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब हम इसमें, मैंने पहले मसाले आधे आधे चम्मच ही डाले थे, तो हम इसमें आधा आधा छोटा चम्मच और सारी चीज़ें डाल देंगे। हल्दी पाउडर, नमक, धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, आधा आधा छोटा चम्मच मैंने पहले डाली थी, आधा छोटा चम्मच मैंने सारी चीज़ें अब डाली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं सारी चीज़ों को। छाछ में सारे मसालों को डाल देंगे और बढ़िया से हम छाछ को सारे मसालों के साथ अच्छे से कढ़ाई में डाल देंगे। अब हमें लगातार इसको चलाते रहना है, बिल्कुल ही भी हमें इसको नहीं छोड़ना, वरना हमारी कढ़ी फट जाएगी और बिल्कुल भी अच्छी कढ़ी नहीं बनेगी। लगातार हमें इसको चार से पाँच मिनट तक अच्छे से चलाते रहना है, जब तक कि कढ़ी में से एक बढ़िया सा उबाल नहीं आ जाता। हम इसको लगातार चलाते रहेंगे और बढ़िया सी कढ़ी हमारी बन करके तैयार हो जाएगी। आप देख सकते हैं तीन तीन से चार मिनट ही हुए थे और इसमें एक अच्छा सा उबाल आ गया है। अब आप इसको छोड़ सकते हैं। तो अब मैं ऊपर से इसमें डालूंगी थोड़ी सी हींग, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला। बढ़िया से इसको एक बार मिक्स करेंगे और थोड़ी देर इसको और अच्छे से पकने देंगे। कढ़ी थोड़ी कम हो जाएगी जैसे जैसे उबलती जाएगी, बहुत ही थोड़ी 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 वैसे कम होती जाएगी जैसे जैसे इसमें उबाल आता जाएगा। तो हमें इसको थोड़ी देर तक और पकाते रहना है, जिससे कि कढ़ी का टेस्ट एकदम और भी बढ़िया आए। तो जैसे जैसे कढ़ी पकती जाएगी वैसे वैसे इसका कलर अपने आप ही निकल करके आएगा और बहुत ही बढ़िया कढ़ी बन करके तैयार होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी बहुत ही ज़बरदस्ती कढ़ी बन करके तैयार है। आप देख सकते हैं कितनी कम हो गई है, ये काफ़ी ज़्यादा थी। तो ये जैसे जैसे उबलती जाती है इसका थोड़ी कम होती जाती है और बहुत ही बढ़िया सा इसका कलर निकल करके तैयार हो जाता है। और आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त हमारी कढ़ी बन करके तैयार है। आप भी इस तरीके से मूंगफली की कढ़ी बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा भरा धनिया, जिसको मैंने धो के अच्छे से कट कर लिया है। अच्छे से डाल देंगे, आपके पास हो तो आप ज़रूर डालें, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। यदि नहीं हो तो आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर धनिया को हमने डाल दिया है। अच्छे से फिर से हम इसको एक बार और बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी बहुत ही ज़बरदस्ती मूंगफली की कढ़ी बनके तैयार है। तो आप देख सकते हैं कितना आसान तरीका बताया है मूंगफली की कढ़ी बनाने का। यदि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं। फिर मिलूंगी आपके साथ ऐसी ही एक और नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thank you for watching my video.